सभी साथियों का आज की इस वीडियो में हार्दिक स्वागत। साथियों, माननीय महानिदेशक महोदय का पत्र 9 जुलाई 2021 का आप लोगों ने ज़रूर पढ़ा होगा, नहीं पढ़ा तो उसके बारे में अवगत कराना चाहूँगा। उस पत्र के हिसाब से हमें अपने विद्यालय का नामांकन, अगर हमारी कक्षा एक से पाँच है तो एक से पाँच, और हमारा संविलियन का स्कूल है कक्षा एक से आठ तक तो कक्षा एक से आठ तक का समस्त नामांकन प्रेरणा पोर्टल पर अपलोड करना है। और साथियों, मैं अवगत कराना चाहूँगा कि माननीय महानिदेशक महोदय के पत्र के अनुसार हमें जो इसकी एक निर्धारित डेडलाइन दी गई है, एक अंतिम तिथि दी गई है, वह है सत्रह जुलाई 2021। तो सभी साथियों से निवेदन है कि सत्रह जुलाई 2021 से पहले पहले अपने स्कूल का नामांकन 31 मार्च 2021 का अनिवार्य रूप से प्रेरणा पोर्टल पर डाउनलोड कर दें। तो साथियों, इस इसके लिए एक जो वीडियो आपके लिए मददगार होगी जो आप देखने जा रहे हैं, उसको शुरू करने से पहले मैं चाहूँगा कि मेरे इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दें, जिससे आने वाली समस्त महत्वपूर्ण वीडियो के नोटिफिकेशन आपको समय समय पर प्राप्त होते रहें। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले आपको करना क्या है कि अपने फ़ोन में अपना ब्राउज़र खोलना है। ब्राउज़र खोल करके उसमें आपको टाइप करना है W W W dot Prerna U P dot in. ये लिंक टाइप करने के बाद आप जैसे ही क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद आपके सामने ये वाला पेज खुल करके आएगा। ये लिंक मैं अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी डाल दूंगा, आप इस लिंक को सीधे वहां से कॉपी पेस्ट भी कर सकते हैं। आप देखेंगे कि इस पेज के ऊपर, अगर आप लैपटॉप से या अपने कंप्यूटर से खोल रहे हैं तो पेज के सबसे ऊपर बहुत सारे लिंक आपको दिखाई देंगे, और अगर आप मोबाइल से खोल रहे हैं तो अपने बाएं हाथ की साइड में तीन पड़ी रेखाएं आप कॉर्नर पे देख रहे होंगे, वहाँ पर आपको उन लाइन को टच करना है। टच करते ही आपको बहुत सारे लिंक, वही लिंक जो हमारे ऊपर स्क्रीन पर दिख रहे हैं, वही लिंक आपको अपने फ़ोन की स्क्रीन पर देखने को मिलेंगे। तो साथियों, उसमें बैंक डाटा अपलोड का जो विकल्प है वो हमें चूज़ करना है और उसको क्लिक करना है। उसको क्लिक करते ही आप देख रहे होंगे तीन विकल्प हमारे सामने खुल करके आते हैं। सबसे ऊपर लिखा है teacher login, user manual, user manual for DBT, वेरिफिकेशन। तो सबसे ऊपर का जो टीचर लॉगिन है, टीचर लॉगिन को अपे आपको चूज़ करना है, उसको क्लिक करना है। जैसे ही आप टीचर लॉगिन को क्लिक करते हैं तो आपसे रजिस्टर मोबाइल नंबर माँगता है। रजिस्टर मोबाइल नंबर का मतलब वही है जो हमारा मिड डे मील में फ़ोन नंबर हमने दे रखा है। तो सिंपली इसमें आपको अपना मोबाइल नंबर टाइप कर देना है और नीचे वेरीफाई को क्लिक कर देना है। वेरीफाई को क्लिक करने के बाद में जैसे ही आप वेरीफाई क्लिक करते हैं तो आपके सामने ये एक पेज आता है और उस पर सेंड ओटीपी नीचे लिखा है ब्लू बटन में, उसको आपको टच करना है, क्लिक करना है। जैसे ही उसको टच करेंगे तो आपकी स्क्रीन पे ये वाला पेज खुल के आएगा, ओटीपी के लिए स्पेस बना हुआ आएगा और उसके ऊपर जो ओटीपी आएगा आपके मोबाइल पर मैसेज बॉक्स में, वो ओटीपी चार अंक की जो डिजिट होंगी इसमें आपको डाल देना है और नीचे ब्लू बटन में लॉगिन को क्लिक कर देंगे। तो लॉगिन को जैसे ही आप क्लिक करेंगे ओटीपी डालने के बाद आप प्रेरणा पोर्टल पर एंटर कर जाएँगे। तो इसे करने के बाद में आप देखेंगे आपकी स्क्रीन के ऊपर ये वाला इंटरफेस खुल करके आएगा और इसमें आप बाएँ साइड में आप देख रहे होंगे इसमें चार लाइनें लिखी हैं, सबसे नीचे लिखा है student count module. Student count module को चूज करेंगे और उस पर क्लिक कर देंगे। जैसे ही स्टूडेंट काउंट मॉड्यूल पर हम क्लिक करते हैं तो हमारे सामने ये पेज खुल के आता है, स्टूडेंट एनरोलमेंट बाय टीचर। इसकी जो एंट्रीज हैं, चूँकि आप अपने रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर से एंटर किए हैं प्रेरणा पोर्टल पर, तो इसकी एंट्रीज आपको ऑटोमेटिकली फिलअप होके मिलेंगी। आपका डिस्ट्रिक्ट का नाम, आपके ब्लॉक का नाम, आपके एरिया का नाम, आपके स्कूल का नाम, नाम और आपका सेशन 2020-21 या 21-22, ठीक है। उसके बाद आपका स्कूल की कैटेगरी इसमें आपको चूज करना है, डिपार्टमेंट बेसिक एजुकेशन का। उसके बाद में यूडाइस कोड, आपका टोटल एनरोलमेंट जब आपका शो करेगा जब आप नीचे की एंट्रीज क्लास वार इसमें डाल देंगे। तो जब जैसे ही आप स्क्रीन को ऊपर बढ़ाएँगे तो इसके नीचे की जो एंट्रीज हैं वो आपको इस प्रकार से फिलअप करनी है। आप देखेंगे लेवल लिखा है, उसके बाद बॉयज़, फिर टोटल गर्ल्स, फिर total enrolment, total boys plus girls. तो साथियों इसमें आपको करना है कि लेवल वन से लेकर के लेवल आठ तक, यानी अगर हमारा स्कूल प्राइमरी है, प्राथमिक स्तर है, एक से पाँच तक है, तो एक से लेकर के पाँच तक के बालक बालिका इसमें डाल देंगे क्लास वाइज। और अगर हमारा कंपोजिट स्कूल है तो इसमें एक से आठ तक का जो भी हमारा क्लास वाइज नामांकन है बालक बालिका, वो इसमें सिंपली टाइप करना है। टोटल हमें नहीं करना है। जैसे ही हम क्लास वन लेवल वन का टोटल बालक और टोटल बालिका इसमें डालेंगे तो ऑटोमेटिकली इसका जो थर्ड कॉलम में टोटल है वो ऑटोमेटिकली होता हुआ चला जाएगा। तो हमें टोटल नहीं करना है, केवल लेवल वाइज या क्लास वाइज इसमें बालक बालिका टाइप करने हैं अपने क्लास के हिसाब से, अपने विद्यालय के अनुसार। जब कक्षा आठ तक का नामांकन 31 मार्च 2021 का हम इसमें टाइप कर चुके होंगे तो साथियों नीचे रेड में लिखा हुआ जो पढ़ रहे हैं ये आपकी स्क्रीन पर आएगा। प्रमाणित किया जाता है कि उपयुक्त विवरण विद्यालय की छात्र पंजिका के मिलान कर सत्यापित करने के उपरांत अंकित किया गया है। इसमें किसी प्रकार के विचलन अथवा त्रुटि हेतु मैं स्वयं उत्तरदायी हूँ। एक तरह से ये शपथ पत्र है हमारे प्रधान अध्यापक के द्वारा। तो इस पर टिक करने से पहले, इसके सामने एक छोटा सा ब्लॉक बना है, इस पर टिक करने से पहले एक बार मैं सबसे सलाह देना चाहूँगा कि जो भी आपने ऊपर छात्र संख्या भरी है बालक बालिका, उसका पुनः मिलान कर लें अपनी पंजिका से, कहीं कोई डिजिट गलत ना उसमें टाइप हो गई हो। तो जैसे ही हमने उसको रीचेक कर लिया, मिलान कर लिया, तब हमने इस छोटे से गोले के ऊपर टिक करना है और टिक करने के बाद में नीचे दो विकल्प आप देख रहे होंगे, सेव एज ड्राफ्ट और फाइनल सेव। तो आपको सेव एज ड्राफ्ट पर क्लिक करना है। सेव एज ड्राफ्ट पर क्लिक करने के बाद में आपकी स्क्रीन के ऊपर आप देख रहे होंगे जो तीन लाइनें हमारी एक प्रमाण पत्र के रूप में नीचे लिखी थी, उसके नीचे अटैचमेंट का एक विकल्प खुल के आएगा। अटैचमेंट को जैसे ही हम टच करेंगे, मैं इसके बारे में बताना चाहूँगा, अटैचमेंट में आपको अपनी उस पंजिका की जो छात्र पंजिका से आपने छात्र नामांकन भरा है, उसकी पीडीएफ पहले से ही अपने फ़ोन में बना करके तैयार कर लेनी है। पीडीएफ फाइल में वो फाइल इसमें अटैच करनी है। जैसे ही हम इस अटैचमेंट को क्लिक करेंगे तो साथियों उस पीडीएफ फाइल की लोकेशन ऑटोमेटिकली हमारे पास आएगी। वो फ़ोन से हमें सेट करने, सेलेक्ट करनी है कि वो हमारी पीडीएफ किस जगह पर हमारे फ़ोन में सेव है। वहीं से उसको सेलेक्ट करेंगे। सेलेक्ट करने के बाद में ओपन होगी और सीधे-सीधे हमारी यहाँ पर वो आकर के अटैच हो जाएगी फ़ाइल। जैसे ही हमारी पीडीएफ फाइल हमने अटैच कर दी तो साथियों आप देख रहे होंगे फाइनल सेव का जो नीचे एक विकल्प आ रहा है, गोले के अंदर देख रहे हैं, उसको हमें फाइनल सेव को टच करना है। तो हमारा डाटा पूरा का पूरा प्रेरणा पोर्टल पर जो छात्र संख्या हमने टाइप की थी और जो पीडीएफ फाइल हमने अटैच की है वो प्रेरणा पोर्टल पर अपलोड हो जाएगी। तो ये जो वीडियो है आज की, मैं समझता हूँ कि आपके लिए काफ़ी मददगार होगी। अनिवार्य रूप से 17 जुलाई से पहले हमें इस कार्य को ज़रूर करना है। तो सभी साथियों का बहुत बहुत धन्यवाद। लास्ट में एक बार फिर मेरे इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करने का कष्ट करें। बहुत बहुत धन्यवाद।